श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कई बार कड़ी मेहनत करने के बावजूद भी व्यक्ति को मनचाहा फल नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से उसे जीवन में निराशा महसूस होने लगती है। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो आप रंग बिरंगे फूलों से कुछ चमत्कारी प्रयोग कर सकते हैं और अपनी सभी समस्याओं, सभी इच्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं। आइए जानते हैं किस इच्छा को पूरी करने के लिए आपको किस फूल का चयन करना है और कौन से फूल से आपकी मनचाही इच्छा पूरी हो सकती है। ये है सदाबहार का पौधा। ये एक दिव्य और चमत्कारी पौधा है। कई सालों वर्षों से इसका प्रयोग तांत्रिक प्रयोग के रूप में भी किया जाता है और देवी देवताओं को यह फूल बहुत ही प्रिय होता है। आमतौर पर आप लोगों ने देखा होगा आपके घर के आसपास, आपके घरों में भी यह पौधा आसानी से लग जाता है और यह सदा सुहागन के नाम से भी जाना जाता है, सदाबहार के नाम से भी जाना जाता है। सफ़ेद और गुलाबी रंग का यह पौधा होता है। इसके फूल बहुत ही खूबसूरत और बहुत सारे अनगिनत खिलते हैं। सफ़ेद और गुलाबी बहुत ही खूबसूरत फूल है और इसके तांत्रिक प्रयोग और कई ऐसे उपाय भी किए जाते हैं जिनसे आप मनचाही इच्छा पूरी करवा सकते हैं। साथ ही धन दौलत की वृद्धि के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है और कुछ उपाय करके आप लक्ष्मी को आमंत्रित कर सकते हैं। आइए जान लेते हैं क्या है उपाय। सदाबहार का फूल शनि राहु केतु को शुभ बताने वाला होता है। इससे शनि राहु केतु की आप पर कुदृष्टि नहीं पड़ती। साथ ही शनि आपसे प्रसन्न होते हैं। आपको कभी की शनि की दैया नहीं सहनी पड़ेगी। शनि का कुप्रभाव से बचने के लिए आप शनि देव को यह फूल अर्पित करें। शनि देव की पूजा नहीं कर पाते हैं तो पीपल के वृक्ष के नीचे इस फूल को जरूर अर्पित किया करें। नित्य प्रतिदिन शिव भगवान का भी आप अभिषेक कर सकते हैं। फूलों का अभिषेक बहुत ही खूबसूरत अभिषेक होता है, सभी देवी देवताओं को पसंद आता है। फूल भगवान को अर्पित किए जाते हैं तो सदाबहार का किसी भी कलर का फूल आप शिव भगवान को अर्पित करें। साथ ही किसी भी देवी देवताओं को चढ़ाया जा सकता है। घर की पूर्व दिशा में सदाबहार के फूल रखने से मान सम्मान में वृद्धि होती है। तो आप घर के पूर्व दिशा में इसका पौधा भी लगा सकते हैं। पौधा नहीं है आपके घर में तो इसके फूल मार्केट से ले आएँ या फिर आपके घर के आसपास हो तो उस फूल को रखें। मान सम्मान में अधिकतर आपकी वृद्धि होने लगेगी। खाली पेट सदाबहार के फूल को चबाने से आपकी बीमारियां काफ़ी हद तक ठीक हो जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, कैंसर जैसे रोग भी ठीक हो जाते हैं। घर में सदाबहार के पौधे रखने से नकारात्मक ऊर्जा भी खत्म हो जाती है। यदि आप घर में सदाबहार का पौधा रखते हैं तो बहुत ही शुभ संकेत होता है। आपके घर में कभी भी गलत कार्य नहीं होते, ना ही किसी की बुरी दृष्टि पड़ती है, कुप्रभाव पड़ता है। लक्ष्मी की वृद्धि के लिए आप इस पौधे की जड़ को ले आएं। आपके घर में है तो थोड़ी सी जड़ आप निकाल लें, पूरा वृक्ष ना उखाड़ें इसका। धीरे धीरे मिट्टी हटा करके थोड़ी सी जड़ का टुकड़ा लेना है हमें, छोटा सा बिल्कुल एक दो इंच बराबर।
और उसे अच्छी तरह गंगा जल से शुद्ध कर लें। शुद्ध करने के बाद में आप उसे एक चांदी की डिबिया में रखें और माता लक्ष्मी को समर्पित करें। घर में माता लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा करने के बाद में उस जड़ को माता लक्ष्मी के पास से उठा लें और फिर उसे तिजोरी में गल्ले के स्थान पर रख दें, जहाँ पर आप धन एकत्रित करते हैं। यदि आपके घर में तिजोरी नहीं है तो जहाँ पर भी आप थोड़ा बहुत पैसा रखते हैं वहाँ पर उस डिबिया को रख दें। चांदी की डिबिया नहीं है तो आप लाल वस्त्र में बांध कर रखें और उसे हमेशा रखे रहने दें। आपके घर में माँ लक्ष्मी अपार धन की वृद्धि करेंगी, धन खींचा चला आएगा। इस उपाय को अवश्य कर लीजिए। कैंसर कोशिकाओं को दूर कर देता है, कैंसर कोशिकाओं को नष्ट भी कर देता है इसका रस। साथ ही ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, त्वचा के कोई रोग हो गए हैं यानी कि दांत, खाज, खुजली, मुहासे, झाइयाँ इत्यादि चीज़ों को भी समाप्त कर देता है। बालों को स्वस्थ बनाता है। किडनी की पथरी निकालने के लिए भी रामबाण इलाज किया जाता है। इसका जूस आप सुबह सुबह पी लें। इसकी पत्तियाँ, छः सात पत्तियाँ और दो तीन फूल निकाल लें और फिर उसका जूस बना लें। तीन चार बूंद उसका गर्म गुनगुने पानी में मिला करके पीजिएगा, आपकी किडनी की पथरी निकल जाएगी। हाई ब्लड प्रेशर के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही और भी कई ऐसी बीमारियां हैं, ब्लड प्रेशर हुआ, डायबिटीज़ हुई, ऐसी कई बीमारियों में भी इसका उपयोग किया जाता है। बिना डॉक्टर की सलाह के आप इसका उपयोग ना करें। आप किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर से इसका इस्तेमाल पूछ सकते हैं। हम इसका उपाय बताएंगे आपको अगले वीडियो में क्या आयुर्वेदिक यूज़ किया जाता है इसका। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक दोस्तों को पहुंचा दीजिए, फैमिली में पहुंचा दीजिए, ताकि लोग भी इसका उपाय कर पाएँ और अपने घर में आ रही समस्याओं का समाधान प्राप्त कर पाएँ। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय माता दी।